फ्रेंड्स, वेलकम बैक। मैं विजेंद्र नागता आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल पर। आज हम क्लास टेंथ के chapter first resource and development, संसाधन एवं विकास के पाँच मार्क के क्वेश्चन से रिलेटेड मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। This video is very useful for us, for all of you, so do like, share and subscribe this channel. Don't forget. Question number 1. The earth has enough resources to meet the need of all, but not enough to satisfy the greed of even one person. How is this statement relevant to the discussion of development? Discuss. पृथ्वी पर पर्याप्त मात्रा में संसाधन हैं जो हर व्यक्ति की आवश्यकता को पूरा कर सकते हैं, लेकिन इतने नहीं हैं कि वह हर व्यक्ति के लालच को पूरा कर सके। महात्मा गांधी का ये जो स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट किस तरह से विकास से संबंधित है, इस पर चर्चा कीजिए। तो, अ, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। Everybody must be agree with this statement, the views of Mahatma Gandhi in above statement, because इसके बहुत सारे कारण हैं कि संसाधन तो हैं लेकिन वो लालच को पूरा नहीं कर सकते। तो संसाधन कैसे महत्वपूर्ण है, यहाँ हमें संसाधन की इम्पोर्टेंस बतानी है, उनकी ज़रूरत बतानी है कि किस तरह से वो हमारे लिए यूज़फुल है। तो सबसे पहला है resources are vital for any developmental activity. विकास का कोई भी कार्य हो बिना संसाधन के हो ही नहीं सकता, इसलिए संसाधन बहुत महत्वपूर्ण है। दूसरा, the irrational consumption and over utilization of resources may lead to socio eco and environmental problems. ये जो <clears throat> संसाधनों का असीमित उपभोग किया जा रहा है, उसका आवश्यकता से अधिक जो उपयोग किया जा रहा है, इस उपभोग और उपयोग ने इस, बहुत सारी सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय समस्याओं को जन्म दे दिया। बहुत सारी समस्याएं आजकल जो हमें देखने को मिलती वो सब ये ओवर यूज़ ऑफ रिसोर्सेज की वजह से है। तीसरा, indiscriminate exploitation of resources led to global ecological crisis such as global warming, environmental pollution. ये जो <clears throat> असीमित मात्रा में हम संसाधनों का शोषण कर रहे हैं, वो बहुत सारी पर्यावरणीय समस्याओं को, वैश्विक पर्यावरणीय समस्याओं को जन्म दे रहा है, जिसमें ग्लोबल वार्मिंग और पर्यावरण प्रदूषण सबसे महत्वपूर्ण है। और ये इसी वजह से ही कि हम असीमित मात्रा में अनियंत्रित उपयोग कर रहे हैं संसाधनों का। चौथा, the greedy and selfish individuals and exploitative nature of modern technologic the root cause for resource depletion at the global level. आजकल के जो टेक्नो फ्रेंडली इंसान हैं, ह्यूमन बीइंग्स हैं, उनका जो लालची और स्वार्थी नज़रिया है रिसोर्स रिसोर्सेज के डिप्लीशन का मेन रीज़न है कि वो इस टेक्नोलॉजी की वजह से रिसोर्सेज को इतना अधिक निकाल लेना चाह रहे हैं कि वो पूरे वर्ल्ड पर रिसोर्सेज के ख़त्म होने का एक बहुत बड़ा कारण बन गया है। पांचवा, if the present trend of resource depletion by a few individuals and countries continues, the future of our planet is in danger. कुछ देशों और कुछ लोगों का ये जो रिसोर्सेज को निकालने का जो उनका ट्रेंड चल पड़ा है, अगर ये आगे भी कंटिन्यू रहता है तो हमारी पृथ्वी पर एक संकट आ जाएगा रिसोर्सेज ख़त्म हो जाने का। और last, there is need for sustainable development. हमें एक सतत पोषणीय विकास की आवश्यकता है। It means development should be without damaging the environment and development in the present should not compete with the need for future generation. ठीक है, हमारा विकास ऐसा विकास नहीं हो जो भविष्य के लोगों के साथ एक तरह से अन्याय हो। हमें वर्तमान में भी विकास करना है और भविष्य की आवश्यकताओं को भी पूरा करना है, इस तरह का विकास करना है। इसलिए संसाधनों का सीमित मात्रा में उपयोग करना ज़रूरी है। महात्मा गांधी का ये जो वाक्य है, स्टेटमेंट है, यही प्रूव कर रहा है कि हमें संसाधन सीमित मात्रा में उपयोग करते हुए सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ बढ़ना चाहिए। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जो कि है second question, suggest any six measures to solve the problem of land degradation in India. भूमि निम्नीकरण को रोकने के उपाय बताइए, कोई पाँच छः उपाय बताइए। और कैसे, दूसरा इसका अथवा में है, how can the problem of land degradation be solve in India. किस तरह से भूमि निम्नीकरण की समस्या को भारत में सुलझाया जा सकता है, कुछ सुझाव दीजिए। तो आंसर है इसका, the vegetation provides the protective cover to the land. ये जो पेड़ पौधे हैं वो ज़मीन को, लैंड को एक सुरक्षात्मक कवर प्रदान करते हैं। Vegetation cover doesn't allow the rain water to fall straight on the land. पेड़ पौधों के ये जो कवर रहता है वो वर्षा की बूंदों को डायरेक्ट ज़मीन पर गिरने नहीं देता है और इस तरह से it helps to maintain the soil fertility. ये भूमि की उत्पादकता को बनाए रखता है, साथ ही साथ ये रिड्यूस करता है सोइल इरोजन को, ठीक है, मृदा के अपरदन को रोकता है। Afforestation helps to solve the problem of land degradation. और इस तरह से वन लगाने से पर्यावरण के, भूमि के निम्नीकरण की समस्या से निपटा जा सकता है। दूसरा, shelter belts can be created on the margins of the desert areas. मरुस्थलीय क्षेत्रों के जो आसपास के क्षेत्र हैं वहाँ पर शेल्टर बेल्ट्स लगाए जाए, जिसके द्वारा जो डेजर्ट का नॉन डेजर्ट एरिया में विस्तार को रोका जा सकता है इन शेल्टर बेल्ट्स के द्वारा, रक्षक मेखला जिसको कहते हैं। Third, in semi arid areas land degradation can be curbed by cultivation technique, it is based on moisture conservation. और जो सेमी एरिड एरियाज है, मतलब अर्ध शुष्क क्षेत्र है, वहाँ पर लैंड डिग्रेडेशन को जो है कल्टीवेशन की नई नई तकनीकों के द्वारा जो है वो सुधारा जा सकता है। और इसमें मॉइस्चर कंजर्वेशन है, इसमें ड्रिप इरिगेशन आता है, इसमें स्प्रिंकलर सिस्टम आता है। इन सारे जो लेटेस्ट कल्टीवेशन टेक्निक्स हैं, इरिगेशनल टेक्निक्स हैं, उनका यूज़ अगर हम करें तो अर्ध शुष्क क्षेत्रों में भी लैंड डिग्रेडेशन को रोका जा सकता है। फिर the industrial effluents and wastes are a major cause of land degradation. उद्योगों से निकलने वाला जो अपशिष्ट और वेस्ट पदार्थ है वो भूमि निम्नीकरण के मुख्य कारण है। Therefore effective measure must be taken for the proper discharge and disposal of industrial effluents and waste. इसलिए इंडस्ट्रियल अपशिष्ट पदार्थों और वेस्ट को निकालने का, डिस्चार्ज करने का एक प्रॉपर मैनेजमेंट और सिस्टम हो, जिससे इनको व्यवस्थित जो है पूरी तरह से मेंटेन किया जा सके। फिफ्थ है over grazing of land by animal is to be control. ज़मीन के ऊपर जानवरों की अति चराई को भी नियंत्रित करने की ज़रूरत है। और लास्ट है, it is also necessary to stabilise the shifting of sand dunes in the desert area. और मरुस्थलों में जो बालू का स्तूप या सैंड ड्यून्स है, उनका जो शिफ्टिंग होता है उसको भी कंट्रोल में किया जाना चाहिए। ठीक है, और ये किया जा सकता है मरुस्थलों में झाड़ियों को लगाकर। मरुस्थलों में जितने ज़्यादा झाड़ी या बुशेज रहेगी उतना ही सैंड ड्यून्स के विस्तार को रोका जा सकता है। तो ये सारे उपाय करके हम जो है लैंड डिग्रेडेशन को रोक सकते हैं। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, फोर्थ जो है, why is soil considered as a living system. मृदा को एक जीवित सिस्टम क्यों माना जाता है? Mention any two factors that are responsible for soil formation. मृदा निर्माण के कोई दो फैक्टर बताइए। या फिर इसका और में क्वेश्चन है, explain any five factors responsible for the formation of soil. कोई पाँच फैक्टर्स बताइए जो मृदा निर्माण के लिए उत्तरदायी हैं। तो मेनली ये क्वेश्चन मृदा निर्माण, फॉर्मेशन ऑफ सॉइल और साथ ही साथ जो सोइल को एक लिविंग सिस्टम क्यों कहा जाता है उससे संबंधित है। तो आंसर है इसका, soil is the most important renewable natural resource. Soil भी एक प्रकार का रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्स है। It is the medium of plant growth and support different types of living organism on the earth. ये जो है पेड़ पौधों के ग्रोथ में बहुत उपयोगी होता है, साथ ही साथ अलग अलग प्रकार के, विभिन्न प्रकार के बहुत सारे छोटे छोटे जीव जंतुओं के जीवन का एक सोर्स भी है। The soil is a living system. Soil एक लिविंग सिस्टम है, जैविक सिस्टम है। It takes million of years to form soil up to a few centimetre in depth. और एक सेंटीमीटर मिट्टी की परत को बनने में जो है मिलियंस ऑफ ईयर्स लग सकते हैं। अब सोइल के बनने के जो फैक्टर्स है तो उसमें बहुत सारे फैक्टर्स है, जिसमें रिलीफ है, उच्चावच जिसको कहते हैं, पेरेंट रॉक है, जनक शेल है, क्लाइमेट होता है, वेजिटेशन यानी जीव जंतु रहते हैं, and other forms of life are responsible for soil formation. तो चार पांच ये है, उसमें से पहला है रिलीफ। रिलीफ का मतलब होता है उच्चावच या ऊंचाई। Steep slopes have thin soil layer due to erosion. ठीक है, जो खड़े ढाल होते हैं वहाँ पर अपरदन ज़्यादा होता है और अपरदन ज़्यादा होने की वजह से वहाँ पर जो मिट्टी की बहुत पतली परत पाई जाती है, और तो जहाँ ढाल कम होगा वहाँ मिट्टी की परत ज़्यादा रहेगी। Thick fertile soils are developed in the valleys and lowlands. और जो नीचे के वैलीज, घाटियाँ जहाँ रहती है वहाँ पर मिट्टी की मोटी परत पाई जाती है। फिर दूसरा है पेरेंट रॉक। मिट्टी जो बनती है वो मुख्यतः निर्भर करती है उसकी पेरेंट रॉक या जनक शेल पर। जैसी जनक शेल होगी उसी टाइप की मिट्टी बनेगी। Soils are formed by weathering of rocks depending on the types of rock. अब वेदरिंग जो है, अपक्षय जिसको कहते हैं, उससे ये मिट्टी बनती है और जैसी रॉक होगी उतना ही मिट्टी को बनने का समय लगता है। अगर रॉक सॉफ्ट है या हार्ड है तो बनने में उतना कम या उतना ज़्यादा समय लग सकता है। There are different types of soil और उसी के बेस पर सोइल के अलग अलग प्रकार होते हैं। सोइल का टेक्सचर, सोइल का कलर जो होता है वो मिट्टी के कलर और टेक्सचर को भी डिसाइड करता है। जैसी रॉक होगी उसका टेक्सचर होगा, उसका कलर होगा, उसी टाइप की सोइल बनेगी। फिर आता है क्लाइमेट। क्लाइमेट या जलवायु बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। The process of weathering, quantity of moisture, dryness etcetera in the soil depends on climate. मिट्टी में जो डिफरेंट टाइप में मॉइस्चर की मात्रा या रहती है, या मिट्टी ड्राई रहती है, मिट्टी की पार्टिकल्स बड़े छोटे जो होते हैं, वेदरिंग की प्रोसेस जो है, इरोजन की प्रोसेस है, ये सारा सब कुछ जो है वो क्लाइमेट पर डिपेंड करता है। ठंडे क्लाइमेट में वेदरिंग और जो इरोजन है बहुत कम रहता है, तो वहाँ पर मिट्टी बहुत कम बनती है। जो बहुत ज़्यादा गर्म क्षेत्र रहते हैं वहाँ पर वेदरिंग और इरोजन दोनों ही ज़्यादा रहते हैं, तो वह मिट्टी बनने की प्रोसेस भी स्पीडी होती है। फिर आता है वेजिटेशन। पेड़ पौधे जो होते हैं वो मिट्टी के अंदर ह्यूमस को ऐड करते हैं, तो जितने ज़्यादा पेड़ पौधे रहेंगे उतना ही उसमें ह्यूमस क्वांटिटी इंक्रीज होगी, और ये ह्यूमस क्वांटिटी जितना इंक्रीज होगी उतना ही सोइल की फर्टिलिटी जो है वो इंक्रीज होती है। तो इट मेक्स फर्टाइल वेजिटेशन जो है वो सोइल को फर्टाइल करते हैं, ठीक है। जो डेजर्ट एरियाज होते हैं वो लेस फर्टाइल इसलिए होते हैं क्योंकि उसमें लेस कंटेंट होता है ह्यूमस का। फिर आते हैं टाइम पर। Time is also an important factor. The physical, chemical and organic processes take place and lead to the formation of fertile soil only in a long span of time. जितने भी भौतिक, रासायनिक और जैविक प्रक्रियाएँ जो मिट्टी के निर्माण में इंक्लूड होती है वो सब जितना ज़्यादा समय मिट्टी के बनने में इन प्रोसेस को जितना ज़्यादा समय लगता है उतना ही मिट्टी की क्वालिटी जो है वो इम्प्रूव होती जाती है, और जितना जल्दी ये प्रोसेसेस होती है उतना ही मिट्टी जो है उसकी फर्टिलिटी जो है कम होती है, उसकी क्वालिटी जो है वो डिफ्रेंशिएट करती है उस टाइम पर। तो there are five factors that are relief, parent rock, climate, vegetation and time which affect the soil formation. फिर आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की और question number five. India is rich in certain types of resources. Bharat जो है कुछ प्रकार के संसाधनों में बहुत धनी है, but deficient in some other resources, लेकिन कुछ संसाधनों की भारत में कमी है। Do you agree with the statement? क्या आप इस कथन से सहमत हैं? Support your answer with example. अपने आंसर के पक्ष में कुछ उदाहरण दीजिए। दूसरा अथवा में है ये, in India some regions are rich in certain types of resources but deficient in some other resources. Bharat के कुछ क्षेत्र में बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज पाए जाते हैं, कुछ क्षेत्र ऐसे भी हैं जहाँ रिसोर्सेज बहुत कम मिलते हैं। Do you agree with the statement? Support your answer with any three examples. तो तीन उदाहरणों सहित अपने कथन को प्रूव कीजिए। तो yes, this question, this statement is correct. I agree with the statement. मैं इस स्टेटमेंट से बिल्कुल सहमत हूँ, because India is rich in certain types of resources but deficient in some other resources. कैसे? For example, the states of Jharkhand, Chhattisgarh and Madhya Pradesh are rich in minerals and coal deposits. Bharat के तीन चार स्टेट ऐसे हैं जहाँ पर बहुत सारे खनिज और कोयले के भंडार पाए जाते हैं, जो कि झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में, जबकि बाकी भारत में ये नहीं पाए जाते हैं। दूसरा, अरुणाचल प्रदेश जो है वहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी पाया जाता है, abundance of water resources, but वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो अच्छा नहीं है। फिर राजस्थान की बात करें, Rajasthan is very well endowed with solar and wind energy. यहाँ पर सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा का ये बहुत अच्छा सोर्स हो सकता है, लेकिन यहाँ पर वाटर रिसोर्स की बहुत कमी है, पानी बड़ा कम मिलता है राजस्थान में। फिर हम बात करते हैं कोल्ड डेजर्ट ऑफ लद्दाख की, तो ये यहाँ कोल्ड डेजर्ट है, यहाँ पर यहाँ की कल्चरल हेरिटेज बहुत अच्छी है, लेकिन ये पूरे देश से कटा हुआ है। यहाँ पर जाने के लिए रूट्स और वेज, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की बहुत कमी है। फिर Ladakh has a very rich cultural heritage but it is deficient in water infrastructure and some vital minerals. यहाँ पर पानी की भी कमी है, इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ का डेवलप नहीं है और जो है बहुत महत्वपूर्ण मिनरल्स जो है वो भी यहाँ नहीं मिलते हैं। फिर आसाम की बात करते हैं। Assam has a mineral oil deposit. यहाँ पर खनिज तेल के भंडार पाए जाते हैं और पानी के भी भंडार पर्याप्त है, लेकिन यहाँ पर डेवलपमेंट उतना नहीं हुआ जितना भारत के अदर स्टेट का है। तो इस तरह के इन एग्जाम्पल से हम ये आसानी से मान सकते, समझ सकते हैं कि भारत के कुछ एरियाज़ में रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा है, लेकिन कुछ मामलों में वहाँ पर कमी है। ठीक है, तो this is also a very important question. तो इसी के साथ आ, जो है आज के हमारे video chapter two, chapter first resource and development के सारे पाँच मार्क के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ कवर होते हैं। अगर आप ये क्वेश्चन लर्न करेंगे तो आपको एग्जाम में बहुत यूजफुल रहेंगे। Thank you for watching my video. Don't forget to like, comment, share and subscribe this channel. Thank you. All the best for your examination.